प्रश्न पाँच, सरल करें। प्रश्न पाँच का पहला प्रश्न है माइनस नौ ए का घात छः गुना माइनस तीन ए का घात चार भागा तीन ए का घात सात। तो माइनस नौ ए का घात छः गुना माइनस तीन ए का घात चार को किससे भाग देना है, तीन ए का घात सात से इसको भाग देना है। तो इसको हम इस तरह लिख लेंगे, माइनस नौ ए का घात छः गुना माइनस तीन ए का घात चार बटा तीन ए का घात सात। इस तरह हम इसको लिख सकते हैं। तो कोष्ठक हटा करके हम इस तरह लिख लेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। अब देखिए तीन से तीन कट गया, क्योंकि सब गुना में है तो काट सकते हैं, तीन से तीन कट गया तो यहाँ पे बच गया। अब देखिए माइनस माइनस हो गया प्लस, ये माइनस और ये माइनस हो गया प्लस, तो बच गया नौ ए का घात छः जोड़ चार माइनस सात। देखिए ए का घात छः, यहाँ पे ए का घात चार है, गुना में है तो गुना में घात को जोड़ देते हैं तो छः और चार जुड़ जाएगा, और ए का घात सात यहाँ पे भागा में है तो भागा में है तो माइनस हो जाएगा। ए का घात सात क्या है, बटा में है, तो सात को माइनस कर देंगे घात को, और छः और चार को जोड़ देंगे, क्योंकि ए का घात छः गुना ए का घात चार है तो यहाँ पे गुना में है तो घात को जोड़ेंगे, और यहाँ पे बटा में है सात, ए का घात सात क्या है, बटा में है, तो ये जो घात है ए पर उसको घटा देंगे, तो छः जोड़ चार माइनस सात हो जाएगा, और यहाँ पे बराबर का चिन्ह देंगे तो हो जाएगा नौ का नौ ए का घात, अब छः चार दस, दस में से सात घटाएंगे तो तीन आ जाएगा, यानी नौ ए का घात तीन इसका उत्तर होगा। तो इस तरह से इसको हल करेंगे।
दूसरा तीन पी का घात आठ गुना माइनस छः पी का घात आठ भागा माइनस अठारह पी का घात ग्यारह। तो तीन पी का घात आठ गुना माइनस छः पी का घात आठ को भाग देना है माइनस अठारह पी का घात ग्यारह से। तो इसको हम लिख सकते हैं तीन पी का घात आठ गुना माइनस छः पी का घात आठ बटा माइनस अठारह पी का घात ग्यारह। इस तरह इसको लिख सकते हैं। भागा करना है ये, ये दो इसको किससे, माइनस अठारह पी का घात ग्यारह से, तो इसको ऊपर लिख लेंगे और बटा में लिख लेंगे माइनस अठारह पी का घात ग्यारह, कोष्टक हटा देंगे। अब देखिए छः छः तिया अठारह होता है, ठीक है, छः तिया अठारह काट लेंगे, छः तिया अठारह कट गया क्योंकि गुना में है तो इस तरह से काट सकते हैं हम। तो छः तिया अठारह, तीन से तीन कट जाएगा, तीन से तीन कट जाएगा। और देखिए यहाँ भी माइनस है, यहाँ भी माइनस है, तो माइनस माइनस तो प्लस हो जाएगा, ठीक है, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। अब इसको हम लिख लेंगे p का घात आठ जोड़ आठ माइनस ग्यारह। तो p का घात आठ गुना p का घात आठ यहाँ पे बचा है, तो गुना में घात को जोड़ लेते हैं। देखिए p का घात आठ है, p का घात आठ है, तो यहाँ पे आधार बराबर है p p, घात यहाँ पे जोड़ लेंगे, गुना में क्या होता है घात को जोड़ लेते हैं तो आठ और आठ जुड़ जाएगा क्योंकि आधार एक है। और यहाँ पे बटा में है p का घात ग्यारह, यानी p का घात ग्यारह से भाग देना है, तो भागा में क्या होता है घात को घटाते हैं तो ग्यारह माइनस में हो जाएगा, यानी p का घात हो जाएगा आठ जोड़ आठ माइनस ग्यारह। देखिए p का घात आठ गुना p का घात आठ, तो आठ जोड़ आठ और यहाँ पे ग्यारह है, इससे भागा देना है तो माइनस ग्यारह लिख लेंगे। तो इसका उत्तर आ जाएगा आठ आठ सोलह, सोलह में से ग्यारह घटा देंगे तो पाँच आ जाएगा, यानी p का घात पाँच। इसका उत्तर क्या आएगा, p का घात पाँच।
प्रश्न छः, उस त्रिभुज का शीर्षलंब ज्ञात करें जिसका क्षेत्रफल छत्तीस एक्स स्क्वायर वर्ग इकाई एवं संगत आधार बारह एक्स इकाई है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे त्रिभुज का त्रिभुज का शीर्षलंब बराबर होता है दो गुना क्षेत्रफल, दो गुना क्षेत्रफल बटा आधार। देखिए त्रिभुज का ऊंचाई निकालने के लिए क्या सूत्र होता है, दो गुना क्षेत्रफल बटा आधार। तो ऊंचाई कहें या शीर्षलंब कहें एक ही बात है, त्रिभुज का शीर्षलंब कहें या त्रिभुज का ऊंचाई कहें एक ही बात है। तो त्रिभुज का ऊंचाई बराबर होता है दो गुना क्षेत्रफल बटा आधार, यानी त्रिभुज का शीर्षलंब बराबर क्या होता है सूत्र, दो गुना क्षेत्रफल बटा आधार। तो क्षेत्रफल दिया हुआ है, आधार दिया हुआ है, संगत आधार, ठीक है। तो क्षेत्रफल और आधार दिया हुआ है त्रिभुज का, क्या निकालना है, शीर्षलंब निकालना है। तो इस सूत्र पे हम लिख देंगे तो दो गुना दो गुना क्षेत्रफल कितना है, छत्तीस एक्स स्क्वायर, क्षेत्रफल है छत्तीस एक्स स्क्वायर और आधार है बारह एक्स। क्षेत्रफल है छत्तीस एक्स स्क्वायर और आधार कितना है, बारह एक्स है। तो क्षेत्रफल के जगह पे क्या लिख लेंगे, छत्तीस एक्स स्क्वायर और आधार के जगह पे बारह एक्स लिख लेंगे। अब देखिए बारह तिया छत्तीस कट जाएगा, बारह तिया छत्तीस कट जाएगा, तो इसका उत्तर आ जाएगा तीन गुना दो क्या हो गया, छः एक्स का घात दो माइनस एक। अब देखिए यहाँ पे तीन दूना क्या होगा, छः, और एक्स स्क्वायर है यहाँ पे, तो छः एक्स स्क्वायर हो गया, लेकिन बटा में एक्स है, यानी इस पे कोई घात नहीं है तो क्या है, एक घात है, भागा में है तो x का घात दो में से x का घात एक को घटा देंगे, यानी x का घात दो माइनस एक लिखेंगे, क्योंकि x से भागा हो रहा है, तो भागा में क्या होता है, घात को घटाते हैं, तो दो में से एक घट जाएगा, क्योंकि इसका घात एक है, कुछ नहीं है तो घात इसका एक है, तो तीन गुना दो हो गया छः और एक्स का घात दो माइनस एक, तो इसका उत्तर आ जाएगा छः एक्स का घात दो में से एक घटाएंगे तो एक आएगा, तो एक नहीं लिखते हैं, सिर्फ एक्स रहेगा यहाँ पे, ठीक, क्योंकि एक्स का घात एक लिखें या ना लिखें कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो इसका उत्तर हो गया छः एक्स और यहाँ पे लिख देंगे इकाई, क्योंकि सब इकाई में दिया हुआ है, क्षेत्रफल वर्ग इकाई में है और आधार इकाई में है, तो त्रिभुज का शीर्षलंब इकाई में हो जाएगा। तो इसका उत्तर हो गया छः एक्स इकाई।